हेलो जय Shri Ram guys, welcome to Tech on Trend. हमारा iPhone fifteen लॉन्च हो चुका है, आप सबने लॉन्च इवेंट में देखा ही होगा और काफी कुछ आपको पता लग ही गया होगा iPhone fifteen के बारे में। पर मैंने इस बार वीडियो नहीं डाली iPhone fifteen के लॉन्च इवेंट की, क्योंकि गाइस काफी चीजें मुझे अच्छी नहीं लगी। प्राइस काफी इंक्रीज कर दिया है प्रो सीरीज का और हमें उतना ज्यादा अपग्रेड भी देखने को नहीं मिल रहा है। और अगर आप प्लान कर रहे हो iPhone fifteen pro या fifteen pro max लेने का और ऑलरेडी आपके पास iPhone fourteen pro या fourteen pro max है या फिर iPhone thirteen pro या फिर थर्टीन pro max है, तो क्या आपको अपग्रेड करना चाहिए iPhone fifteen pro या fifteen pro max में? तो इसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो में, ताकि आप डिसाइड कर पाओ कि iPhone fifteen pro या फिर Pro Max लेना सही रहेगा या फिर नहीं। तो अगर आप भी पहले iPhone fifteen Pro या फिर Max को बुक करने की सोच रहे हो तो फिर मेरे हिसाब से थोड़ा रुक जाओ। मैं आपको बताता हूँ क्यों। चलिए गाइस, तो सबसे पहले डिफरेंस की बात करते हैं। fourteen Pro Max और fifteen Pro Max में क्या डिफरेंस है। तो यहाँ पर अगर दोनों फोन को देखेंगे हम साइड बाय साइड तो दोनों देखने में सेम ही लगते हैं, बट नए कलर हमें यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। नेचुरल टाइटेनियम और ब्लू टाइटेनियम हमें नया कलर देखने को मिल रहा है और व्हाइट और ब्लैक मिलने वाला है, जो कि हमारे फोर्टीन प्रो और मैक्स सीरीज में देखने को मिलता था। गोल्ड कलर को इस बार हटा दिया गया है। तो कलर्स के अलावा ऐसे कोई पहचान नहीं सकता कि fourteen Pro Max use कर रहा है या फिर fifteen Pro Max use कर रहा है, क्योंकि कोई मेजर अपग्रेड नहीं किया है डिजाइन में। बट यहाँ पर मुझे एक बात बहुत अच्छी लगी, इस बार टाइटेनियम फ्रेम का यूज किया है तो उसका बहुत बड़ा फायदा यहाँ पर रहने वाला है। पहले तो फोन ज्यादा सॉलिड होने वाला है और दूसरी बात फोन पहले से काफी लाइट वेट हो चुका है। अगर मैं fifteen Pro Max के वेट की बात करूं तो दो सौ इक्कीस ग्राम हो चुका है और fourteen Pro Max का दो सौ चालीस ग्राम था। तो आप देख सकते हो काफी कम हो चुका है अब वेट, तो कंफर्ट भी बढ़ जाएगा हमारे fifteen Pro Max का। काफी सारे लोग इसी वजह से fourteen Pro Max को नहीं लेते थे क्योंकि ये बहुत ज्यादा हैवी हो जाता था, सिंगल हैंड यूज करने में थोड़ी दिक्कत देता था, बट ये प्रॉब्लम अब सॉल्व कर दी गई है। इसके अलावा आपको डिजाइन में कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। कैमरा जैसे पहले देखने को मिलता था वैसा ही है, लाइडार सेंसर है, डायनेमिक आइलैंड है, ये सब कुछ आपको सेम ही देखने को मिलेगा। और यहाँ पर डिस्प्ले की बात करूँ तो डिस्प्ले भी सेम ही आपको देखने को मिलेगी। Super in X D R fourteen Pro Max में भी थी और fifteen Pro Max में भी वही है, one twenty hertz refresh rate वाली ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, ये सब कुछ दोनों में सेम ही रहने वाले हैं। तो यहाँ पर तो कहीं अपग्रेड हमें देखने को नहीं मिल रहा है। अगर फोन के बैक पैनल की बात करें तो वो भी सेम ही रहने वाला है, जिस तरह से हमें पहले मिलता था मैट फिनिश में वैसे सेम ही देखने को मिलेगा। बट यहाँ पर प्रो मॉडल में पहले हमें अलर्ट स्लाइडर मिलता था, बट इस बार इसे हटा दिया गया है। इस बार एक्शन बटन लेके आया है, जैसे कि Apple वॉच में हमें मिलता है, जिसे आप कस्टमाइज कर सकते हो खुद के अकॉर्डिंग। अगर आपने कोई शॉर्टकट सेट करना है तो वो आप कर सकते हो और भी बहुत सारे तरीके से आप खुद से कस्टमाइज करके उस बटन को रख सकते हो। तो ये भी एक अच्छी बात है और ये सिर्फ हमें प्रो सीरीज में देखने को मिलेगा और नॉन प्रो में अभी भी आपको अलर्ट स्लाइडर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर प्रैक्टिकली यूज में पता चलेगा कि कितना बेनिफिशियल है ये या फिर नहीं है। इन सब के अलावा नेक्स्ट अपग्रेड यहाँ पर किया गया है प्रोसेसर में। यहाँ पर इस बार Apple ने A seventeen Pro chip use की है और जो हमारा iPhone fourteen Pro Max है इसमें A sixteen bionic chip use की थी। तो यहाँ पर इस बार काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट की है। ये प्रोसेसर इतना कैपेबल है कि इसमें आप बहुत हाई एंड गेमिंग कर सकते हो। काफी सारी गेम्स आने वाली है इन फ्यूचर जो कि हम पीसी में खेला करते थे, वो आप iPhone fifteen Pro या fifteen Pro Max में खेल पाओगे इस प्रोसेसर की वजह से, क्योंकि यहाँ पर रे ट्रेसिंग दिया गया है जिससे आपका गेमिंग एक्सपीरियंस और भी ज्यादा इंप्रूव हो जाएगा। मतलब जब आप गेम खेलोगे तो जो शेडोज और लाइट्स है वो बिल्कुल एक्यूरेट दिखाई देंगे आपको और एक्सपीरियंस बहुत ज्यादा अच्छा हो जाएगा। तो गेमर्स के लिए तो भाई बहुत अच्छा रहने वाला है। पर यहाँ पर मैं एक बात जरूर कहना चाहता हूँ, ये iPhone fourteen pro max है, मैं इसमें बी जी एम आई गेम खेलता हूँ, बट ये भी हीटिंग इशू देता है। अगर आपने ए सी लगा के नहीं रखा या फिर कोई स्मार्टफोन कूलर यूज नहीं कर रहे हो तो भाई ज्यादा देर अगर आप गेम खेलोगे तो फोन बैक साइड से काफी ज्यादा हीट हो जाता है। हालांकि पिछले साल apple ने कहा था कि हीट कंट्रोल किया है इन्होंने काफी इस प्रोसेसर में। हाँ, अगर iPhone ट्वेल्व के साथ में कंपेयर करूँ तो हाँ लगता है कि थोड़ा इंप्रूव है, बट iPhone थर्टीन के साथ में कंपेयर करूँ तो उतना ज्यादा फर्क यहाँ पर नजर नहीं आता है। पर इस बार देखते हैं गेमिंग के टाइम कैसा परफॉर्मेंस करने वाला है हमारा fifteen pro max, क्योंकि यहाँ पर थ्री नैनोमीटर बेस्ड प्रोसेसर है तो काफी एफिशिएंट रहने वाला है। तो इसके लिए मैं काफी एक्साइटेड हूँ। जैसे हमारे पास आएगा तो हम गेमिंग टेस्ट तो जरूर करने वाले हैं। और आप मुझे सजेस्ट कर सकते हो कि कौन सा कलर लेना चाहिए कमेंट सेक्शन में। यहाँ पर चार कलर है, आप बता सकते हो, फिर हम वो लेके आ जाएंगे। आपके लिए एक बढ़िया सा कंपेयर भी करूंगा जब हाथ में आ जाएगा फोन। बट मैं अभी के लिए आपको रिकमेंड नहीं करता हूँ कि आप अभी से ही ऑर्डर कर दो, पहले आप थोड़े रिव्यू देख लेना उसके बाद ही ऑर्डर करना, क्योंकि यहाँ पे ज्यादा अपग्रेड्स आपको देखने को नहीं मिल रहे हैं। और इस बार भी इस प्रोसेसर में सिक्स कोर जी पी यू मिलता है, पिछले बार हमें फाइव कोर देखने को मिलते थे, तो थोड़ी इंप्रूवमेंट यहाँ पर भी रहेगी। इन सब के अलावा अब बात करते हैं कैमरा के बारे में। पर लेकिन जो मोस्टली मेरे से पूछा जाता है कमेंट सेक्शन में कि इस बार कौन से कार्ड के ऊपर हमें ऑफर देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर आपको बता दूं जो बेस्ट ऑफर रहने वाला है वो H D F C bank के मिलेनिया कार्ड के ऊपर मिलने वाला है। apple प्रोडक्ट्स के ऊपर up to eight thousand cashback रहने वाला है, ऑनलाइन स्टोर्स पे भी और ऑफलाइन स्टोर्स पे भी। तो ये कार्ड तो आपके पास होना चाहिए अगर आप apple का कोई भी डिवाइस लेने की सोच रहे हो। और इसके अलावा अगर आप Amazon flipkart से शॉपिंग करते हो तो आपको फाइव परसेंट का कैशबैक देखने को मिलेगा और एट फ्री लाउंज भी आपको देखने को मिलेंगे डोमेस्टिक फ्लाइट्स के ऊपर। और जब भी आप कोई भी ट्रांजेक्शन करोगे तो आपको यहाँ पर वन परसेंट कैशबैक भी देखने को मिलेगा। तो ये सारे ऑफर आपको प्रोवाइड करवाता है, बहुत ही वैल्यू फॉर मनी ये कार्ड रहने वाला है। इसके लिए अप्लाई करना काफी ज्यादा ईजी है, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, वहां से आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो। ज्वाइनिंग फीस यहाँ पर वन थाउजेंड रहने वाली है, बट जैसे आप ज्वाइन करोगे तो आपको वन थाउजेंड का एक वाउचर मिल जाएगा। तो एक तरह से देखा जाए तो आपको ये कार्ड फ्री में मिल जाएगा। तो अगर आपने iphone लेना है या फिर कोई भी apple प्रोडक्ट लेना है तो फिर आपके पास ये कार्ड तो होना ही चाहिए, जो कि मेरे पास भी है। चलिए तो कैमरा की बात हम करने वाले थे, तो कैमरा में गाइस यहाँ पर कुछ ज्यादा बड़ा अपग्रेड देखने को नहीं मिला है हमें। हमने लीक्स में भी आपको काफी सारे अपडेट्स दी थी, तो नाइंटी परसेंट जो लीक्स निकल के आए थे वो एक्यूरेट निकले, पर थोड़े बहुत यहाँ पर मैं कहूंगा कि वो एक्यूरेट नहीं थे। जैसे कि यहाँ पर कैमरा के लिए कहा जा रहा था कि एक अलग से हमें हो सकता है कि सैमसंग की तरह टेलीफोटो लेंस दिया जाएगा, पर उस लेवल का तो नहीं है जूम के मामले में। अगर पहले की बात करें तो fourteen pro max में हमें थ्री एक्स का टेलीफोटो लेंस देखने को मिलता था, बट इस बार फाइव एक्स कर दिया है। तो मैं देखना चाहता हूँ पोर्ट्रेट शॉट्स कैसे आएंगे, और बहुत ही अच्छा बताया इस बार कैमरा। जब apple ने इवेंट किया था तो कैमरा सैंपल्स हमें दिखाए गए थे, तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट था उनका। और इसके अलावा सुपर हाई रेजोल्यूशन में अब आप चौबीस मेगापिक्सल और अड़तालीस मेगापिक्सल दोनों के साथ में फोटो क्लिक कर पाओगे। और पहले की बात करें तो सुपर हाई रेजोल्यूशन अगर आपने फोटो क्लिक करना था तो वो आप अड़तालीस मेगापिक्सल में कर पाते थे, स्टोरेज ज्यादा यूज करता था, पर अब कम स्टोरेज में भी आप काफी हाई क्वालिटी का फोटो क्लिक कर पाओगे। और नेक्स्ट अपग्रेड यहाँ पर पोर्ट्रेट शॉट में की गई है, तो आप नेक्स्ट जनरेशन पोर्ट्रेट शॉट्स आप क्लिक कर पाओगे। मतलब नॉर्मल आप डायरेक्ट कैमरे से फोटो क्लिक करते हो, उसको आप बाद में एडिटिंग में उसे पोर्ट्रेट में कन्वर्ट कर सकते हो। और फोकस शिफ्ट की ऑप्शन भी है, जैसे सिनेमैटिक मोड में देते थे उसी तरह की ऑप्शन आपको यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड में देखने को मिलेगी। प्रैक्टिकली देखा जाए तो यहाँ पर काम का तो है ये, पर बहुत बड़ा अपग्रेड यहाँ पर कैमरा में नहीं किया गया है, बट कैमरा कंपैरिजन मैं जरूर लेके आऊंगा अपने चैनल के ऊपर, तो आप जरूर देखना, उसके बाद ही डिसाइड करना iPhone fifteen pro max या फिर प्रो लेने का। इसके अलावा कैमरा में थोड़े बहुत और इंप्रूवमेंट की गई है। ऑप्टिकल जूम को आप थोड़ा बहुत कस्टमाइज कर सकते हो और वीडियो रिकॉर्ड करते टाइम आप स्मूथ जूम कर सकते हो। और यहाँ पर अब आप pro raw video four K sixty F P S पर बना सकते हो। पहले हम थर्टी पे बना सकते थे, पर अब आप सिक्सटी एफ पी एस पर भी बना पाओगे। अगर प्रैक्टिकली देखा जाए तो उतना डिफरेंस लगेगा नहीं, पर जब फोन हाथ में आएगा तब हम अच्छे से कंपेयर करेंगे। बट अभी रुक जाना, अगर आप iPhone fifteen pro या fifteen pro max लेने की सोच रहे हो, एक बार जरूर कंपेयर देख लेना। इसके अलावा इमरजेंसी एस ओ एस जो कि हमें फोर्टीन में भी देखने को मिलता था, बट वो इंडिया में वर्क करता है नहीं, तो उसका कोई फायदा नहीं है। बट यहाँ पर एक बहुत अच्छी बात है, इस बार टाइप सी पोर्ट लेके आया, लाइटनिंग पोर्ट को हटा दिया गया है, तो अब डेटा ट्रांसफर स्पीड यहाँ पर काफी फास्ट हो जाएगी। ट्वेंटी एक्स फास्टर रहने वाला है, टेन जी बी पी एस तक की आपको स्पीड देखने को मिलेगी, तो काफी अच्छी डेटा ट्रांसफर स्पीड आपको मिलने वाली है, जो कि यू एस बी थ्री यहाँ पर यूज किया है। और जो हमारे नॉन प्रो मॉडल है वहां पर इतनी फास्ट स्पीड तो नहीं मिलने वाली, क्योंकि वहां पर ओल्ड टेक्नोलॉजी वाला U S B two port use किया है, पर प्रो मॉडल्स में आपको यहाँ पर फास्ट स्पीड देखने को मिलेगी। बट यहाँ पर फास्ट चार्जिंग apple ने नहीं दी है। ट्वेंटी what adapter के साथ में फिफ्टी परसेंट चार्ज होने के लिए लेगा थर्टी फाइव मिनट, जो कि सेम ही हमारा फोर्टीन pro max लेता था। तो यहाँ पर सेम ही चार्जिंग स्पीड रहने वाली है। यहाँ पर तो अपग्रेड करना चाहिए था apple, बट यहाँ पर भी हमें कोई अपग्रेड देखने को नहीं मिलेगा। और बैटरी बैकअप की बात करूं तो फोर्टीन pro max और हमारा fifteen pro max, इन दोनों का बैटरी बैकअप भी यहाँ पर सेम ही आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर भी कुछ ज्यादा अपग्रेड नहीं किया है। इन सब के अलावा बाकी सब कुछ आपको सेम ही देखने को मिलेगा, same wifi, same Bluetooth technology, N F C और सब कुछ आपको सेम ही देखने को मिलेगा। तो बहुत ही कम अपग्रेड्स यहाँ पर किए गए हैं, तभी मैं कह रहा हूँ कि आपको थोड़ा वेट कर लेना चाहिए। अगर ऑलरेडी आपके पास फोर्टीन pro max है फिर थर्टीन pro max है तो फिर आप वेट कर लो, पहले रिव्यू देख लेना अच्छे से, उससे बाद ही आप लेना iPhone fifteen pro या fifteen pro max. और फिर भी अगर आपने लेना है, थोड़ा डिस्काउंट चाहिए तो मैंने कार्ड का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वहां से आप रजिस्टर कर लेना, आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा और ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों जगह पर मिलने वाला है। तो फिर गाइस यही था थोड़ा बहुत डिफरेंस इन दोनों फोन में, कुछ ज्यादा मजा नहीं आया, बट प्राइस apple ने यहाँ पर इंक्रीज कर दिया है। अगर iPhone fifteen pro की बात करें तो फाइव थाउजेंड इंक्रीज किया है और fifteen pro max की बात करें तो यहाँ पर टेन थाउजेंड इंक्रीज कर दिए गए हैं, जो कि to fifty six G B से शुरू होता है। तो एक तरह से देखा जाए तो वन लाख सिक्सटी थाउजेंड आपके लग जाएंगे। तो base variant one twenty eight G B वाला जो आता था पहले वो हटा दिया है, तो आपके बीस हजार या एक्स्ट्रा लगेंगे। तो यहाँ पर लास्ट में मैं यही कहूंगा, अगर आप मेरे जैसे क्रिएटर हो, आपने वीडियोस बनानी है, तब तो लॉजिक बनता है अपग्रेड करने का। अगर ऑलरेडी आपके पास iPhone fourteen pro max है या फिर थर्टीन pro max भी है या फिर थर्टीन प्रो भी है या फिर फोर्टीन प्रो भी है, तब भी मैं कहूंगा कि अभी तक भाई अपग्रेड मत करना, कुछ फायदा है नहीं अपग्रेड करने का, और जल्दी फोन हमारे पास आ जाएगा, उसके बाद हम रियल लाइफ में कंपेयर करके देखेंगे। पर जहां तक मुझे पता है मैंने काफी सारे iPhone रिव्यू करके रखे हैं, रियल लाइफ में उतना कुछ डिफरेंस नजर में नहीं आएगा कैमरा के बारे में बात करूं तो। पर हाँ, गेमिंग के लिए मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ, गेमिंग परफॉर्मेंस में देखना चाहूंगा कैसी है। तो फिर ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपके माइंड में कुछ भी डाउट है तो फिर आप पूछ सकते हो नीचे कमेंट सेक्शन में, और INSTAGRAM पर फॉलो कर लेना, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all guys, take care and bye bye.